हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmykhichdi, मैं हूँ रूना आशीष और ऐसे कुछ ढूंढ रही थी तो एकदम Sony TV का सामने आ गया जिसमें अरुणिता के लिए मिलने के लिए जो ruma devi आई हैं उनके बारे में बताया जा रहा था। हालांकि ruma devi खुद बहुत खूबसूरत हैं और वो जिस तरीके से चुनरी पहना रही हैं और अरुणिता को वो बहुत ब्यूटीफुल सी चुनरी उन्होंने गिफ्ट की है अपने हाथों से, उसमें कढ़ाई करके, वो बहुत अच्छा मोमेंट था। और साथ ही में reality Show में तो निहाल तौरो से मिलने के लिए भी जो महिला आई हैं, in fact Nihal Tauro might be feeling very fortunate कि उनसे मिलने जो आए हैं एक हर्बल ऑयल बना रही हैं, अपने तरीके से कोशिश कर रही हैं कि बेटर से बेटर ज़िंदगी की जा सके, लोगों की उन्हें हेल्थ वाइज इम्प्रूवमेंट मिल सके। इन दोनों चीज़ों को देखकर मुझे सीरियसली ये लगा कि reality shows कभी-कभी कितना अच्छा काम करते हैं, ना सिर्फ कंटेस्टेंट्स को अलग-अलग जगह से ढूंढ कर लेकर आते हैं, बल्कि कुछ ऐसे लोगों को भी इनवाइट करते हैं जो लोगों के लिए बड़ी इंस्पिरेशन का काम कर रहे होते हैं। अब Shagufta Ali जी की ही मैं बात करना चाहती हूँ। Dance Deewane पर उन्हें स्पेशल गिफ्ट्स के तौर पर बुलाया गया है और पाँच लाख रुपए का उन्हें एक सहायता राशि कही जा सकती है वो दी गई, क्योंकि पिछले कई सालों से वो आर्थिक तंगी से गुजर रही थी। ब्यूटीफुल स्टेप। अब ruma devi जी की बात करती हूँ। अब जितना इनके बारे में जानते जाएंगे आप उतना इनके बारे में इम्प्रेस होते जाएंगे। सपोर्ट करने के लिए अरुणिता को आई थी और फिर धीरे धीरे मैंने उनके बारे में स्टडी करना शुरू किया। थोड़ा बहुत जानती थी सर्टनली। बहुत कम उम्र में बहुत ज़्यादा आर्थिक तंगी को फेस किया इन्होंने, पूछने वाला कोई नहीं, क्योंकि माता जी को भी खो चुकी थी ये। ऐसे में दादी के साथ जो कढ़ाई करती थी उसके साथ एक काम करना शुरू किया, अपने साथ साथ आसपास की दस महिलाओं को मिलाकर एक नया काम करने की कोशिश की और आज ये मकाम पा चुकी हैं कि ख़ुद कोविंद साहब जो कि महामहिम राष्ट्रपति हैं हमारे, उन्होंने इन्हें अवार्ड दिया है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी इन्हें अपने पास बुलाती है लेक्चर देने के लिए और अपनी बातें शेयर करने के लिए। तो it's very inspirational thing. At times reality shows सिर्फ आपको एंटरटेन नहीं करते हैं, reality शोज़ सिर्फ uh, कई सारे जो लोग होते हैं, लाइक पवनदीप हैं जो उत्तराखंड से आए हैं, अरुणिता है जो बंगाल के एक स्मॉल टाउन से बिलोंग करती हैं, तो वहीं निहाल तौरो की बात करती हूँ, वो मैंगलोर के पास रहते हैं। तो सिर्फ वहाँ से निकाल कर ढूंढ कर टैलेंट को लाने वालों में से नहीं है, बल्कि कई बार ये आपके फेस पर एक स्माइल छोड़कर जाते हैं, क्योंकि ये आपके लिए ऐसी कहानियाँ लेकर आते हैं जो आपको इंस्पायर करती हैं। फ्रेंड्स, ये तीनों इंसिडेंसेस देखकर ना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। I am sure इस बार का जो एपिसोड है entertainment के अलावा आपको इंस्पिरेशन भी देकर जाने वाला है। आपको क्या लगता है, ज़रा लिख कर बताइए। जय हिंद।